अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं जुलेखा अरफत जुलेखास किचन डॉट कॉम से। आज हम बनाते हैं mutton keema samosa. मज़ेदार से माशाल्लाह क्या क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। वैसे ये घर में बनी हुई समोसे की पट्टियाँ हैं। इनकी ख़ास बात यह है कि ये तीन चार घंटे के बाद भी क्रिस्पी रहते हैं और बहुत अच्छे से तीन चार महीने तक आप स्टोर करके इन्हें रख के खा सकते हो। चलिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बराबर में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। एक पतीली या कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल डालिए, चूल्हा चालू कर दीजिए फास्ट आंच पर। जब तेल गर्म हो जाए तो वन फोर टीस्पून या आधा छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डाल दीजिए। जब ज़ीरा तड़तड़ा जाए तो 250 ग्राम कीमा डाल दीजिए मटन का, और जो छन्नी में भी लगा हो वो भी डाल दीजिए अच्छे से, और इसे बहुत अच्छे से फ्राई कीजिए फास्ट आंच पर तकरीबन आधे से एक मिनट तक बार बार चलाते रहें जब तक कलर चेंज नहीं हो जाता और जब तक थोड़ा पानी नहीं निकल आता। ये देखिए पानी निकल आया है, तो अब डाल दीजिए थोड़ा सा नमक, फास्ट आंच ही रखिएगा। वन फोर टीस्पून हल्दी डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए। जब पानी थोड़ा बहुत सूख जाए तो डाल दीजिए वन टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, उसे भी डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए और फास्ट आंच पर फ्राई कीजिए। आपने तब तक रोस्ट करना है जब तक कच्चेपन की खुशबू ना चली जाए और ये जो पानी है पूरी तरीके से सूख ना जाए तब तक। चलिए पानी सूख चुका है, अब डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक या फिर डेढ़ छोटा चाय का चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। वैसे ये कश्मीरी है, आपका स्पाइसी हो तो आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इसे भी एक मिनट तक फास्ट आंच पर भूनिए। जब भून जाए एक मिनट के बाद आधा कप पानी डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए। फास्ट आंच पर एक उबाल आ जाने दीजिए। जब एक उबाल आ जाए तो ढक कर धीमी आंच पर पकने रख दीजिए जब तक कीमा नहीं हो जाता तब तक। कुछ मिनटों के बाद मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से ड्राई तो हो चुका है, लेकिन मटन का जो ये कीमा है ये बहुत ही अच्छे से पक भी चुका है, गल भी चुका है और ड्राई अपने आप हो चुका है। अब मैं स्लो आंच पर दो से तीन मिनट रख रही हूँ सो दैट और अच्छा ड्राई हो जाए। आप चाहें तो फास्ट आंच पर और ज़्यादा अच्छा सुखा सकते हैं कि एकदम भुरभुरा सा होना चाहिए ये जो कीमा है। चलिए बहुत अच्छा ड्राई हो चुका है एक से दो मिनट के अंदर। तो चलिए चूल्हा बंद कर दीजिए और साइड पर रख दीजिए थोड़ा ठंडा होने के लिए। तब तक यहाँ मैं दूसरा प्रिपरेशन कर लेती हूँ। ये दो टेबलस्पून आटा लिया है, उसके अंदर थोड़ा पानी डालकर इसे बहुत अच्छे से मिक्स करके इसका एक घोल बना के इसे भी साइड पर रख दीजिए। चलिए कीमा रूम टेम्परेचर पे आ गया है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, जो भी नीचे चिटका हुआ है उसे बहुत अच्छे से चम्मच की मदद से निकाल लेती हूँ, खुरच लेती हूँ इस तरीके से। अगर आपकी पतीली नॉनस्टिक है तो ये स्टेप की ज़रूरत नहीं है। वैसे ये दो हरी मिर्चियाँ बारीक कटी हुई है, ये स्प्रिंग ऑनियंस की हरी डंडियाँ हैं दो बड़ी वाली, उसे बारीक काट लिया है। ये बड़ी स्प्रिंग ऑनियंस की जो प्याज आती है उसको छुंदा कर ली है, और ये वाली हमारी मीडियम साइज़ की रेगुलर प्याज है उसे भी छुंदा कर ली है मैंने।
अब कीमे के अंदर डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच भुना हुआ और दरदरा पीसा हुआ साबुत धनिया, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। थ्री फोर छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भुना हुआ और पिसा हुआ ज़ीरा। ये सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए कीमे के अंदर। अब साइड पर ये जो सारी चीज़ें रखी है एक एक करके डाल दीजिए। जैसे ये हरी मिर्चियाँ बारीक कटी हुई डाल दीजिए, ये जो स्प्रिंग ऑनियंस की प्याज है दो मोटी मैंने बारीक काटी है वो डाल दीजिए, हमारी मीडियम साइज़ की प्याज जो छुंदा काट के रखी है वो डाल दीजिए। और अब लास्टली डाल दीजिए ये हरी प्याज की जो ग्रीन पत्तियां हैं उसे मैंने बारीक काटा है वो भी डाल के बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप देख सकते हैं कीमा कितना बुरबुरा सा है, ऐसा ही होना चाहिए। नमक चेक कर लीजिए, अगर कम लगे तो ऊपर से डालकर मिक्स कर लीजिए। चलिए अब समोसे को हम वारते हैं। ये समोसे की पट्टीज़ है, ये घर में बनी हुई है, आप चाहें तो बाज़ार की भी ले सकते हैं। बस कुछ नहीं किया, बनाने से 15-20 मिनट पहले मैंने इन्हें फ्रीज़र से निकाल कर साइड पर रख दिया। तो ये देखिए कितनी अच्छे से perfectly एकदम सॉफ्ट हो चुकी है, डिफ्रॉस्ट हो चुकी हैं। चलिए एक समोसे की पट्टी लीजिए, उसे इस तरीके से फोल्ड करके बीच में रखिए, फिर से एक फोल्ड करेंगे तो कोन बन जाएगा, नीचे दिखना नहीं चाहिए, मतलब होल नहीं होना चाहिए। अब डाल दीजिए एक से डेढ़ टेबलस्पून भरकर मटन का मिक्सचर, थोड़ा सा हल्के हाथ से प्रेस कीजिए, पलट दीजिए और यहाँ जो बचा हुआ साइड है इन्हें ये जो आटे की लई लगा के इन्हें भी फोल्ड करके साइड पर रख दीजिए। तो हो गई ना हमारी एक। इसी तरीके से सारे बना लीजिए समोसे। अच्छा अब ये मैं क्या कर रही हूँ, बना बना के साइड पे रख देती हूँ, आटे की लई अभी नहीं लगा रही हूँ। जब एक साथ सारे कंप्लीट हो जाएंगे फिर आटे की लई एक साथ लगा के साइड पर रख दूंगी। आप चाहें तो उसी समय एक एक करके भरें, उसमें लई लगाएं आटे की और उसे बांध कर रख दें, या फिर मेरी तरह आप पहले सारे बना लें उसके बाद सारों को एक साथ लगाएं आटे की लई, दोनों ही वे सही हैं। समोसे की पट्टी ख़त्म हो गई और कीमा बच गया है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, जो मैंने साइड पर रखे थे घर में बनाकर स्प्रिंग रोल के शीट्स, उसे मैंने फटाफट फ्रीज़र से निकाले, पंद्रह मिनट डिफ्रॉस्ट किया और अब मैं इसके ये समोसे की पट्टियाँ बना लेती हूँ, काट लेती हूँ। तो इसी तरीके से बाकी के सारे बन जाएंगे मेरे। ये देखिए माशाल्लाह तकरीबन 26 बने हैं। वैसे ये घर के बने हुए तो थोड़े छोटे हैं इसके लिए, नहीं तो अगर आप बाज़ार के लेते हो समोसे के पुर तो ज़रा कम ही बनेंगे। माशाल्लाह इतने बरकती बने हैं कि मैं एक प्लेट को अभी फ्राई करती हूँ और बाकी को मैं फ्रीज़ करके स्टोर करने रख देती हूँ। एक ज़िपलॉक बैग लीजिए और इसको एक एक करके इस तरीके से रखते जाइए। कुछ भी नहीं होंगे, एक दूसरे को लगेंगे नहीं, कुछ नहीं होंगे। बहुत ही मज़ेदार से तो दिख तो रहे हैं, लेकिन उतनी ही कन्वीनियंटली आप इसे स्टोर करके तकरीबन तीन चार महीने तक रख के खा सकते हो। कुछ नहीं करना है आपको, जब मन करे आधे घंटे पहले फ्रीज़र से निकालें और जब आधे घंटे के बाद ये डिफ्रॉस्ट हो जाए तो इन्हें फ्राई कर लें।
आपके पास जिपलॉक बैग ना हो तो एक इस तरीके से एयरटाइट कंटेनर लीजिए, नीचे एक प्लास्टिक शीट रखिए, उसके ऊपर अच्छे से ये हमारे समोसे डालिए, फिर से एक प्लास्टिक की शीट रखिए और फिर समोसे डालिए और उसे ढक कर पैक करके फ्रीज़र में रख दीजिएगा। चलिए ये मैं इसे एज इट इज़ ये देखिए फ्रीज़र में रख रही हूँ। चलिए बाकी की एक प्लेट फ्राई कर लेते हैं। एक कढ़ाई के अंदर खूब सारा तेल डालिए, फास्ट आंच पर गर्म कीजिए, गर्म हो जाए तो मीडियम कर दीजिएगा। तकरीबन दो तीन घंटे के बाद मैंने समोसे को फ्राइंग के लिए निकाला है। बाहर ही रखे थे, ना ही कोई गीला कपड़ा इसके ऊपर रखा था, तब भी एकदम सॉफ्ट है, ना ही कड़क हुए हैं, क्योंकि ये घर के बने हुए समोसे की पट्टीज़ हैं। तो चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के तीन चार एट अ टाइम गरम तेल में डालिए। कुछ सेकंड्स के बाद इन्हें पलट लीजिए और मीडियम आंच पर फ्राई करें, उलट पलट करते जाएं जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। जब गोल्डन ब्राउन होंगे तो बहुत अच्छे क्रिस्पी भी हो जाएंगे। गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे मीडियम आंच पर फ्राई कर लीजिए उलट पलट करते हुए। मैंने समोसे की रेसिपीज़ की सीरीज़ शुरू की है, आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ सारे लिंक्स, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। गर्मा गर्म समोसे सर्व कीजिए टमाटर सॉस के साथ या फिर हरी चटनी के साथ। हरी चटनी का लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ। अगर आप मेरी रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।